ग्यारहवां पाठ, हिंदी ने जिनकी ज़िंदगी बदल दी, मारिया नेजैशी। पृष्ठ संख्या चौहत्तर से लेकर इक्यासी तक। आइए सुनते हैं पाठ, हिंदी ने जिनकी ज़िंदगी बदल दी, मारिया नेजैशी। वह दिल्ली के सर्द जाड़ों की कोई आम सुबह ही थी, जब जनपथ स्थित हंगेरियन सूचना एवं सांस्कृतिक केंद्र की जनसंपर्क अधिकारी हरलीन अहलुवालिया का फ़ोन आया। हरलीन मुझे हंगरी की एक अंग्रेज़ हिंदी महिला विद्वान से मिलवाना चाहती थी, जिन्हें हिंदी में किए गए उनके काम के चलते न केवल दुनिया भर में पहचान मिली थी, बल्कि अपने राष्ट्रपति अब्दुल पाकिर जैनुल आबिदीन अब्दुल कलाम ने उन्हें सम्मानित भी किया था। वह विदुषी तब चंद दिनों के लिए ही भारत में थी और उसी शाम उन्हें दिल्ली से बाहर जाना था। लिहाजा सुबह दस बजे का समय मुलाकात के लिए तय हुआ। भले ही वह महिला हिंदी के चलते जानी पहचानी जा रही थी, लेकिन थी तो अंग्रेज़। लिहाजा उनसे पूछे जाने वाले सवालों की फेहरिस्त तैयार करते वक्त हिंदी के साथ साथ अंग्रेज़ी का भी ध्यान रखा गया कि क्या पता कब संवाद के लिए इसकी ज़रूरत आ पड़े। आश्चर्य, अंग्रेज़ी के सवालों की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। सुबह दस बजे जब अपने फोटोग्राफर के साथ मैं हंगेरियन सूचना केंद्र पहुँचा तो हरलीन अपने कार्यालयी काम में व्यस्त थी। हमें स्वागत कक्ष में बैठने को कहा गया। हम बैठकर अभी गर्मा गर्म कॉफ़ी की चुस्कियाँ ले ही रहे थे कि एक भद्र अंग्रेज़ महिला आ पहुँची। उन्होंने अभिवादन की शुरुआत हाथ जोड़कर नमस्ते से की, फिर क्षमा याचना की कि दिल्ली के व्यस्त यातायात के चलते वह समय से नहीं पहुँच सकी। हरलीन के आने के चंद मिनट बाद ही हम बातचीत में इतने मशगूल हो चुके थे कि औपचारिक परिचय की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। वह डॉक्टर मारिया नेजैशी थी। अप्रैल उन्नीस सौ तिरपन में हंगरी के बुदापेस्ट में जन्मी नेजैशी ने संस्कृत, लैटिन, प्राचीन यूनानी और भारत विज्ञान जैसे विषयों में एमए कर संस्कृत व हिंदी में डॉक्टरेट की उपाधि हासिल की। यूरोप हिंदी समिति की उपाध्यक्ष और इयोतवोस लॉरेंट यूनिवर्सिटी में हिंदी की विभागाध्यक्ष के तौर पर अकादमिक गतिविधियों से जुड़ी नेजैशी ने तीन दर्जन से भी अधिक किताबों का हिंदी से हंगेरियन व हंगेरियन से हिंदी में अनुवाद किया। हमारी बातचीत के बीच छठे विश्व हिंदी सम्मेलन व जॉर्ज ग्रियर्सन सम्मान से सम्मानित नेजैशी को भारत, यहाँ की भाषा, यहाँ के लोग, यहाँ के शहर, यहाँ की फ़िल्में, यहाँ का साहित्य, यहाँ की राजनीति और यहाँ की संस्कृति कैसी लगती है? उनका खुद का बचपन कैसा था?
उनका हिंदी से जुड़ाव कैसे हुआ? जैसे तमाम सवालों से होकर गुजरना पड़ा और सभी के जवाब उन्होंने बिंदास अंदाज में दिए। लेकिन नैजैशी ने बातचीत की शुरुआत शिकायतों से की। उनका कहना था कि भारत बहुत बड़ा देश है, यहाँ की परंपरा बहुत समृद्ध है, पर यहाँ के फ़िल्म वाले इतनी छोटी छोटी बातों पर झूठ बोलते ही नहीं, बल्कि झूठ दिखाते भी हैं कि उन्हें देखकर दुख होता है। आप फ़िल्म हम दिल दे चुके सनम को ही लीजिए। इस पूरी फ़िल्म की शूटिंग हंगरी या यूँ कहिए कि हमारे शहर बुदापेस्ट में हुई थी, पर फ़िल्म में उसे इटली का शहर बता दिया गया। इस झूठ की ज़रूरत क्या थी? यूँ यह उस धरती के साथ भी नाइंसाफी है जिसके हुस्न को आपने कैमरे में कैद कर पर्दे पर दिखाया, पर जगह दूसरी बता दी। नैजेशी की इस शिकायत का कोई जवाब देते नहीं बना। लिहाजा यह कहकर कि हम आपकी बात हम दिल दे चुके सनम देखने वाले सभी दर्शकों के पास न भी पहुँचा पाए तो अपने पाठकों तक ज़रूर पहुँचा देंगे ताकि उन्हें सच्चाई का पता चल जाए, क्षमा मांग ली। उसके बाद हिंदी से जुड़ाव के बारे में मैंने जानना चाहा तो वह जैसे अपने बचपन में लौट गई। हंगरी में संयुक्त परिवार की सोच नहीं है। पति पत्नी व बच्चे। बच्चे भी केवल 20 साल की उम्र तक माता पिता के साथ रह सकते हैं। कुल मिलाकर एक इकाई का छोटा परिवार। तकरीबन 30 साल पहले मेरे माता पिता का तलाक हो गया था। दोनों ने दूसरा विवाह किया। आज मेरी माँ की उम्र इक्यासी साल है, पर वह अकेले रहती हैं। मेरी मौसी छियासी साल की है, पर वह भी अकेली है। वे दोनों इस उम्र में भी स्वायत्त हैं। मैंने भी शादी नहीं की। काम व शादी में एक को चुनना था। बच्चे, पति व परिवार के साथ मैं वह नहीं कर पाती जो आज कर रही हूँ। मैंने हिंदी के लिए अपना जीवन समर्पित कर दिया। दरअसल मेरी ज़िंदगी के शुरुआती 20 साल बहुत छोटी सी जगह पर बीते। मैं बचपन से ही इंसानी जीवन के शुरुआती दौर को जानने के लिए लालायित थी। इसलिए मैंने ग्रीक, लैटिन, यूनानी और संस्कृत भाषाएँ पढ़ी। एमए की पढ़ाई के बाद मैं एक प्रकाशन संस्थान से भी जुड़ी। उस दौरान हंगरी में केवल एक दो सज्जन ही हिंदी जानते थे। मेरे प्रोफेसर ने मेरी रुचियों को देखकर मुझे हिंदी पढ़ने के लिए प्रेरित किया और एक बार जो मैं इससे जुड़ी तो जुड़ती चली गई। उन्नीस में मैं पढ़ाई के सिलसिले में पहली बार भारत आई और यहाँ दस माह तक रुकी। एक लड़की जिसने घर से कॉलेज की चार दीवारी ही देखी हो, उसने हिंदी की बदौलत पूरी दुनिया देख ली। आज मैं वियना में पढ़ाती हूँ। मेरे एक शिष्य इमरे बांगा ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में हिंदी पढ़ाते हैं। इंग्लैंड में हिंदी के तमाम जानकारों के बीच एक हंगेरियन का हिंदी पढ़ाने के लिए चुना जाना कम बड़ी बात नहीं है। जहाँ तक हंगरी की बात है तो मेरे समय में वहाँ न तो हिंदी भाषी लोग थे और न ही किताबें थीं। डॉक्टर हुकुम सिंह नामक एक गणितज्ञ ने हिंदी सीखने में मेरी काफ़ी मदद की। आज हंगरी में मैंने हिंदी का पुस्तकालय बना रखा है।
जिसकी किताबें भारतीय दूतावास ने उपलब्ध कराई हैं। मैं बुदापेस्ट में भारतीय पोशाक ही पहनती हूँ, जिसे देख मेरे छात्रों में भी इसके प्रति ललक बढ़ी है। कड़ाके की ठंड के चलते वहाँ सलवार सूट ही ठीक है, इसीलिए साड़ी कम पहनते हैं। भारत की कौन सी चीज़ें आपको सबसे अच्छी? वाक्य पूरा होता, इससे पहले ही वह बोल पड़ी। यहाँ के मानवीय संबंध मुझे अच्छे लगते हैं। मेरे खुद के ढेरों रिश्ते यहाँ हैं, जो सालों साल से बरकरार हैं। पिता, भाई व दोस्त की तरह यहाँ के लेखकों ने मुझे प्रभावित किया। असगर वजाहत के साथ हंगरी में पाँच साल तक साथ साथ काम किया। अशोक वाजपेयी, राजेंद्र यादव, अशोक चक्रधर व जैनेन्द्र कुमार जैसे लेखकों से मेरा संपर्क रहा। भारतीय खाने में पूरी, मटर पनीर भी मुझे पसंद है। यहाँ का कौन सा शहर व कौन सी फ़िल्में आपको पसंद है? नेजैशी का जवाब था, दिल्ली तो अपना शहर है, इसीलिए कुछ कहूँगी नहीं। मैं सात साल बाद दिल्ली आई तो सीएनजी का असर देखा। यहाँ का प्रदूषण कम हुआ है, हरियाली बढ़ी है। पौंडीचेरी, मैसूर व उदयपुर भी मुझे काफ़ी पसंद है। सच कहूँ तो जहाँ भीड़ कम है, हवा ज़्यादा है, वे शहर मुझे पसंद है। रही फ़िल्मों की बात तो भारतीय फ़िल्में हंगरी में बहुत कम पहुँचती हैं। वैसे भी पूरे हंगरी में केवल 500 हिंदुस्तानी है। दस साल पहले तो ये केवल पचास थे। जहाँ तक मेरी बात है तो मुझे फ़िल्म उमराव जान काफ़ी अच्छी लगी। नसीरुद्दीन शाह व शबाना आजमी मुझे अच्छे लगते हैं। शायद इसीलिए कि ये कला फ़िल्मों से जुड़े कलाकार हैं। मनोरंजन की ज़रूरत तो इंसान को कभी कभी पड़ती है, पर कला फ़िल्में ज़िंदगी का हिस्सा है। आप इनसे मुँह कैसे मोड़ सकते हैं? धर्म और राजनीति के बारे में निजैशी के ख्याल पूरी तरह से तार्किक हैं। उनके मुताबिक मैं हर तरह के मंदिर, मस्जिद व चर्च गई हूँ, पर मैं ना इधर की हूँ, ना मैं उधर की। मैंने धर्म के बारे में काफ़ी कुछ पढ़ा है और मैं इसके हर रूप से परिचित हूँ, लेकिन हर धर्म का आदर करते हुए भी मैं किसी एक धर्म को नहीं मानती। रही राजनीति तो चूँकि मैं समाचार पत्र, पत्रिकाएँ पढ़ती हूँ, खबरिया चैनल देखती हूँ, इसलिए इसके बारे में थोड़ी बहुत समझ है। दरअसल, हंगरी में रहकर आप राजनीति के प्रभावों से बच नहीं सकते। वहाँ पिछले पंद्रह सालों में काफ़ी बदलाव हुए हैं, लेकिन भारत की राजनीति को समझने के लिए पूरी ज़िंदगी चाहिए। ने जैशी से आखिर में आधुनिकता को लेकर उनके विचारों के बारे में पूछा। अचरज यह कि उन्होंने आधुनिकता से असहजता जताई। उनका कहना था, बहुराष्ट्रीय कंपनियों का प्रभाव इतना अधिक बढ़ गया है कि जगह की, सामान की खासियत और विविधता खत्म हो गई है।
हर जगह फास्ट फ़ूड, एक जैसे साबुन, एक जैसा पेय, एक जैसे शैम्पू। यह क्या है? यह ठीक है कि भूमंडलीकरण ने हमें जोड़ा है, इससे हम एक दूसरे से जुड़े हैं और एक दूसरे को समझ पा रहे हैं। पर लोग यह क्यों नहीं समझते कि पूरी धरती ही हमारी है? अगर हम इसको खराब करेंगे तो इसका नतीजा सबको भुगतना होगा। कैटरीना, सुनामी, विल्मा, भूकंप और भी न जाने क्या क्या। मैं एक अनुभव से अपनी बात खत्म करना चाहूँगी। एक बार मैं सूरीनाम के घनघोर जंगलों की तरफ़ गई, जहाँ से नदी मार्ग के अलावा गुजरने का कोई दूसरा रास्ता नहीं था। हमने नाव पकड़ी, काफ़ी अंदर तक गए, यानी उस इलाके तक गए जहाँ आबादी नहीं थी, बस्तियाँ, कल कारखाने नहीं थे, उद्योग धंधे नहीं थे, पर वहाँ भी प्लास्टिक से बनी पानी की एक बोतल तैरती हुई मिली। मैंने सुना है समुद्र में कहीं एक प्लास्टिक का द्वीप बन गया है, जो जल्द ही महाद्वीप बन जाएगा। हमें सोचना होगा कि इन चीज़ों का पर्यावरण पर क्या असर होगा। हम ऐसी दुनिया में जिएँगे कैसे? क्या ऐसे ही विश्व की कल्पना की थी हम सबने? क्या यही विश्व हमें मिलेगा? लेखक जयप्रकाश पांडे। अभ्यास। शब्दार्थ, फेहरिस्त, अर्थात सूची। अभिवादन, अर्थात शिष्टाचार का तरीका। क्षमा याचना, अर्थात माफ़ी मांगना। नाइंसाफी, अर्थात अन्याय। ललक, अर्थात इच्छा। लालायित, अर्थात ललचाया हुआ। बदौलत, अर्थात कृपा से या दया से या मेहरबानी से। कड़ाके, अर्थात जोरदार। बरकरार, अर्थात बनाए रखना। मुँह मोड़ना, अर्थात बेरुखी करना या ध्यान न देना। तार्किक, अर्थात तर्कपूर्ण। मुताबिक, अर्थात अनुसार। अचरज, अर्थात आश्चर्य। खासियत, अर्थात विशेषता। विविधता, अर्थात कई तरह का। पेय, अर्थात पीने वाले पदार्थ। केटरीना, अर्थात तूफ़ान का नाम। सुनामी, अर्थात समुद्री तूफ़ान। विल्मा, अर्थात तूफ़ान। पहला, पाठ से प्रश्न। क, मारिया को किस कार्य के लिए सम्मानित किया गया? ख, मारिया ने अनेक भाषाओं का अध्ययन क्यों किया? ग, मारिया बुदापेस्ट में कौन सी भारतीय पोशाक पहनना पसंद करती हैं और क्यों? दूसरा, अपनी अपनी पसंद।
दी गई तालिका में मारिया की और तुम अपनी पसंद लिखो। पहले स्तंभ क्रम संख्या में क, भारतीय खाना, ख, शहर, ग, फ़िल्म, घ, कलाकार, ङ, भाषा, च, भारतीय पोशाक, छ, कार्यक्रम। स्तंभ दो में मारिया की पसंद लिखिए। स्तंभ तीन में तुम्हारी पसंद लिखिए। तीसरा, क्षमा याचना और शिकायत। क, इस भेंट वार्ता की शुरुआत में ही मारिया ने क्षमा याचना क्यों की? ख, उसने भेंट वार्ता की शुरुआत किस तरह की शिकायतों से की? ग, तुम भी कभी क्षमा याचना और शिकायतों का व्यवहार करते होगे? बताओ वह कौन-कौन से अवसर होते हैं और किन-किन चीज़ों के बारे में किस-किस से तुम क्षमा याचना और शिकायत करते हो? चौथा, कुछ यह भी करो। मान लो कि तुम्हारे स्कूल और किसी अन्य स्कूल के बीच क्रिकेट मैच हुआ और उसमें तुम्हारे स्कूल की क्रिकेट टीम की जीत हुई हो, मगर किसी समाचार पत्र में खबरें तो सही रूप में तुम्हारे स्कूल और किसी अन्य स्कूल के बीच में खेले गए मैचों की छापी गई हों और उसके साथ जो तस्वीरें छापी गई हों वह किसी दूसरे मैच में खेलने वाली टीम की हो। इसके लिए तुम शिकायत करना चाहो तो क्या-क्या करोगे? पांचवा, झूठ और सच की बात। यहाँ के फ़िल्म वाले इतनी छोटी-छोटी बातों पर झूठ बोलते ही नहीं, बल्कि झूठ दिखाते भी हैं। यहाँ मारिया ने भेंटकर्ता से जो बात कही है उसको पढ़ो। अब बताओ कि क, तुम इस बात से कहाँ तक और क्यों सहमत हो? ख, क्या सिनेमा में झूठ और सच की बातें दिखाना ज़रूरी होता है? यदि हाँ तो क्यों? छठा, साथ साथ। हंगरी में संयुक्त परिवार की सोच नहीं है। पति पत्नी व बच्चे। बच्चे भी केवल 20 साल की उम्र तक माता पिता के साथ रह सकते हैं। कुल मिलाकर एक इकाई का छोटा परिवार। दिए गए वाक्य को पढ़ो और बताओ कि क, भारत में बच्चे कब तक माता पिता के साथ रह सकते हैं और क्यों? ख, तुम्हें अगर हंगरी या किसी अन्य देश में रहने की आवश्यकता हो तो किन-किन चीज़ों को साथ रखना चाहोगे और क्यों? सातवां, मातृभाषा। दिए गए शब्दों को अपनी मातृभाषा में लिखो और उन पर अपने मित्रों से चर्चा करो। क, नमस्ते, ख, घर, ग, सड़क, घ, समाचार पत्र, ङ, पानी, च, साबुन, छ, धरती, ज, जंगल, झ, सुबह।
आठवां, साफ़ सफ़ाई। क, मारिया को समुद्र में प्लास्टिक के द्वीप और धरती को खराब करने वाली चीज़ों से चिंता हुई है। क्या तुम्हें भी अपने आसपास में फैली गंदगी, कूड़े कचरे के ढेर और तुम्हारे वातावरण को खराब करने वाली चीज़ों को देखकर चिंता होती है? कारण सहित उत्तर दो। ख, तुम अगर अपने आसपास, घर, स्कूल व अपने परिवेश की साफ़ सफ़ाई करना चाहो तो क्या-क्या स्वयं कर सकते हो और क्या-क्या करने में तुम्हें अपने मित्रों, संबंधियों, शिक्षकों और अन्य लोगों की सहायता लेनी पड़ती है। नौवां, दो दो समान अर्थ। नीचे एक शब्द के दो समान अर्थ दिए गए हैं। जैसे नमूना है, धरती के दो समानार्थी हैं, पृथ्वी और धरा। अब तुम भी इन शब्दों के दो दो समान अर्थ लिखो। क, दोस्त, ख, माँ, ग, पानी, घ, नारी। दसवां, काफ़ी या कॉफ़ी। काफ़ी शब्द का अर्थ है पर्याप्त और कॉफ़ी का अर्थ होता है एक पेय पदार्थ। दोनों शब्दों की वर्तनी में केवल थोड़ा सा अंतर होने से अर्थ बदल गया है। तुम दिए गए शब्दों को पढ़ो और वाक्य बनाओ। क, बाल, बॉल, ख, हाल, हॉल, ग, चाक, चौक, घ, काफ़ी, कॉफ़ी। ग्यारह, नीचे दिए गए वाक्यों को सही शब्दों से पूरा करो। क, रमा ने कमरे में फूल रिक्त स्थान दिए, सजा या सजा। ख, माँ दही रिक्त स्थान भूल गई। जमाना, जमाना। ग, घोड़ा रिक्त स्थान दौड़ता है, तेज या तेज। घ, शीला ने मुझे एक रिक्त स्थान की बात बताई, राज या राज। ङ, उदित सितार बजाने के रिक्त स्थान में माहिर है, फन या फन। च, कप में रिक्त स्थान सी चाय बची थी, जरा या जरा। बारह, संचार माध्यमों की दुनिया। क, तुम पढ़ने लिखने में किन किन संचार माध्यमों का उपयोग करते हो? ख, उनमें से तुम्हें सबसे उपयुक्त क्या और क्यों लगता है?